Hello my dear friends, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, हमने पिछले लेक्चर में Circles इस Chapter का प्रॉब्लम सेट नंबर 30 सॉल्व किया था। अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर उसे देख लीजिए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। एंड फ्रेंड्स, उस वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, तो फ्रेंड्स आप उसे ज़रूर देख लेना। My dear friends, आज के इस लेक्चर में हम दो न्यू टॉपिक स्टडी करने वाले हैं, the Circumference of a Circle and an Arc of a Circle. ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, because हम इम्पोर्टेंट फार्मूलाज इसमें स्टडी करने वाले हैं। वो आपकी बुक में नहीं दिए हैं, बट मैं आपको वो समझा रही हूँ। तो friends, Circumference of a Circle, इसका फॉर्मूला क्या है? Circumference is equal to 2 pi r. Okay, अब ये पाई क्या होता है? पाई की एक स्पेसिफिक वैल्यू होती है 22/7। ओके, और इसको हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं 3.14, बट आपको 6 या 7 स्टैंडर्ड तक 22/7 ही यूज़ करना है। जब आप बड़े हो जाओगे, that is 9, 10th, 11th या 12th में जाओगे तो आपको 3.14 इस वैल्यू का यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, ये आप अच्छे से नोट कर लो, पाई की वैल्यू क्या है? 22/7। So Circumference of a Circle is equal to 2 pi r. और सेकेंड फॉर्मूला क्या है? Circumference is equal to pi d. ये वैल्यू आपको माइंड में रखनी है एंड डी की वैल्यू आपको एग्जाम्पल में दी जाएगी। That is D means क्या है? डायमीटर है, डायमीटर की वैल्यू आपको दी जाएगी एंड पाई की वैल्यू भी आपको ऑलरेडी पता है क्या है, 22/7। 22/7 मल्टीप्लाई बाय डायमीटर की वैल्यू करना है and then Circumference of Circle की वैल्यू राइट कर देनी है। एंड फर्स्ट फॉर्मूला में वही करना है, 2 pi r, that is 2 as it is रखना है, मल्टीप्लाई बाय पाई की वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है 22/7 है एंड are की वैल्यू आपको एग्जाम्पल में दी जाएगी, तो आर की वैल्यू पुट करके हमें Circumference फाइंड आउट करना है। या फिर आपको ऐसे भी बता सकते हैं, अगर सर्कल का Circumference 10 है then आपको रेडियस की वैल्यू पूछेगा, तो आपको क्या करना है, Circumference की value as it is put कर लेनी है, then 2 into 22/7, okay, then r as it is, because हमें आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, सो आर एक साइड पर रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पर इस 7 को शिफ्ट कर देते हैं, so here 10 multiply by 7 हो जाएगा एंड ये 2 इंटू 22, ओके, ये भी दूसरी साइड पर शिफ्ट कर देते हैं तो ये डिनोमिनेटर पर आ जाएगा। ओके, here 2 one ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, यह फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। सो रेडियस की वैल्यू क्या आई है, thirty five upon twenty two centimetres. Okay, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको नेक्स्ट स्टैंडर्ड में देखने को मिलेंगे। अब फ्रेंड्स Circumference में क्या होता है, किसी सर्कल का पूरा लेंथ। अब फ्रेंड्स हमने यहाँ पर एक डिब्बा लिया है, अब इसका Circumference हमें चेक करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस स्ट्रिंग को कुछ ऐसे रख देंगे। ओके, पूरा टाइट होना चाहिए ये। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमने पूरा टाइट कर लिया है। ओके, सो ये जो डिस्टेंस है पूरा ये हो जाएगा इस सर्कल का Circumference. ये सर्कुलर है डिब्बा, तो ये क्या हो जाएगा, इस सर्कल का Circumference हो जाएगा। अब इसे हम चेक करते हैं एंड इसे चेक करने के लिए हम इस स्केल का यूज़ करेंगे। तो ज़ीरो सेंटीमीटर पर फर्स्ट टिप रखेंगे एंड यहाँ पर देखते हैं कितने सेंटीमीटर्स पर आता है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टीन सेंटीमीटर्स है। देन थर्टीन सेंटीमीटर्स के बाद यहाँ पर है थर्टीन पॉइंट वन, यहाँ पर थर्टीन पॉइंट वन है, यहाँ पर thirteen point two, thirteen point three, thirteen point four and here thirteen point five. That is ये जो डिब्बा है इसका Circumference क्या हो गया है, thirteen point five centimetre. Okay, but friends आपको एग्जाम्स में ऐसे रोप लेके नहीं जाना है, स्ट्रिंग लेके नहीं जाना है, आपको इन फार्मूला का यूज़ करना है। ओके, तो आप इन दोनों फार्मूलाज को अच्छे से याद कर लो एंड इसे नोट कर लो, बिकॉज आपके बुक्स में ये फार्मूलाज नहीं दिए हैं। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको Circumference ऑफ अ सर्कल ये पार्ट अच्छे से समझ में आया होगा। इसके बेस पर हम एग्जाम्पल भी सॉल्व करने वाले हैं। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है। यार next topic is an arc of a circle. अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक सर्कल है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर हम कंसिडर करते हैं point A and point B पर ये सर्कल ब्रेक हो गया, तो इसके दो पार्ट्स हो जाएंगे। ये है फर्स्ट पार्ट, ओके, ये ऊपर वाला पार्ट है एंड ये नीचे वाला part. So these two are the arcs of the circle. इन दोनों को हम क्या बोलते हैं, arcs of this circle. Okay, but in arcs को हमने सिर्फ दो नेम से ही डिनोट किया है, दैट इज दो लेटर से। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो ए बी एंड यहाँ पर भी सेकेंडली ए बी है, बट आर्क्स को हम थ्री लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो सेकेंड फिगर है, इस सेकेंड फिगर में फर्स्ट आर्क देखते हैं, arc P S Q. Okay, ये फर्स्ट आर्क हो गई। देन सेकेंड आर्क राइट करते हैं एस क्यू आर, ये सेकेंड आर्क हो गई है। अब आगे देखते हैं कौन सी आर्क है, आर्क क्यू आर पी।
ये भी क्या है, इस सर्कल की आर्क है। Then arc R P S, यही फोर आर्क्स इस सर्कल में इंक्लूड है। ओके, और भी कुछ आर्क्स हम फाइंड आउट कर सकते हैं जैसे पी क्यू आर। ओके, तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर इस सर्कल में आर्क्स फाइंड आउट किए हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको आर्क का कंसेप्ट भी अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम circumference of a circle and arc of a circle इन दोनों टॉपिक्स के बेस पर कुछ एग्जाम्पल्स स्टडी करते हैं। तो फ्रेंड्स फर्स्टली हम Circumference of a Circle इस टॉपिक के बेस पर एग्जाम्पल स्टडी करते हैं। हियर हमें क्वेश्चन क्या दिया है, if R is equal to 14 centimetre find C. C means क्या होता है, Circumference. Then R means क्या है, रेडियस। हमें सर्कल की रेडियस दी है एंड सर्कल का Circumference फाइंड आउट करना है। तो अगर रेडियस दी है तो हमें फॉर्मूला पता है C is equal to 2 pi R. Okay, and pi की वैल्यू क्या होती है, 22/7। फ्रेंड्स अभी आपको यही वैल्यू पुट करनी है। ओके, 3.14 नहीं पुट करना है। So here 2 as it is रखेंगे। पाई की वैल्यू क्या है, 22/7 मल्टीप्लाई बाय आर 14 सेंटीमीटर है, हमें दिया है एग्जाम्पल में। सो हियर सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा fourteen. So C is equal to 2 into 22 into 2, that is here 2 into 2 means 4 multiply by 22। अब ये कैलकुलेशन कर लेते हैं। हियर फोर टू ज़ार एट एंड फोर टू ज़ार eight, that is Circumference of a circle is 88 centimetres. Okay, ये भी सेंटीमीटर में होता है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये फर्स्ट एग्जाम्पल अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल स्टडी करने के बाद आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेकेंड एग्जाम्पल है, if R is equal to 63 centimetre find C, that is radius की वैल्यू क्या दी है, 63 सेंटीमीटर, एंड क्या फाइंड आउट करना है, C means Circumference. Okay, so हमें फॉर्मूला पता है C is equal to 2 pi R. अगर आर दिया है तो आपको यही फॉर्मूला हमेशा यूज करना है। So here C is equal to 2 into pi की वैल्यू क्या है, 22/7 multiply by R means 63 centimetre. Okay, R की वैल्यू हमें दी है, सो इसे भी पुट करना है। देन सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन नाइन ज़ा sixty three. So here 2 multiply by 22 into 9। Then here 2 multiply by 9 means कितने होते हैं, 18 मल्टीप्लाई बाय 22। अब ये कैलकुलेशन सॉल्व करते हैं। 88, here 18 multiply by 22, here eight to ज़ा सिक्सटीन, सो 16 का unit digit 6 here, here 1 carry, two one ज़ा two plus this carry 1 means 3, इन इसमें ऐड करना है। यहाँ पर लास्टली 0 आता है।
टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन का unit digit six here, here one carry, then two one ज़ा टू प्लस वन मीन्स थ्री। अब इन्हें ऐड कर देते हैं, सिक्स प्लस जीरो में six, three plus six means nine and ये three as it is. That is हमारा Circumference क्या आया है, three hundred and ninety six centimetres. So friends, यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Here third question is if D is equal to twenty eight centimetre find C. अब हमें क्या दिया है, डी की वैल्यू। डी मीन्स क्या होता है, diameter of a circle. So अगर हमें डायमीटर दिया है तो Circumference का कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, सेकेंड फॉर्मूला। सेकेंड फॉर्मूला क्या है, C is equal to pi into D, that is C is equal to pi D. Pi की वैल्यू क्या है, twenty two upon seven multiply by D means twenty eight. So here seven one ज़ा सेवन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई बाय फोर करते हैं। हियर फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, दैट इज सी की वैल्यू हमें क्या मिली है, eighty eight centimetres. That is the circumference of a circle is eighty eight centimetres. So friends, मुझे उम्मीद है आपको Circumference of a circle इस टॉपिक के सभी एग्जाम्पल्स समझ में आए होंगे। अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट के बेस पर एक एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। हमने सेकेंड कंसेप्ट कौन सा स्टडी किया था, an arc of a circle. अब यहाँ पर हमें एक सर्कल दिया है एंड इसमें कुछ आर्क्स है। तो क्वेश्चन क्या पूछा है, find the names of the arcs in the circle. इस सर्कल में जो आर्क्स है उन्हें फाइंड आउट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट आर्क है आर्क ए बी सी। ओके, अब हमने फर्स्टली ए लिया था, सो ए को छोड़ देना है। अब बी से स्टार्ट करते हैं, B C D, arc B C D. Arc का नेम सिर्फ थ्री लेटर्स में होता है, सो आपको ओनली थ्री लेटर्स ही कंसिडर करना है, सभी लेटर्स दैट इज फोर लेटर्स को कंसिडर नहीं करना है, तो ये रॉन्ग आ जाएगा। ओके, देन थर्ड आर्क देखते हैं। अब हमने बी से स्टार्ट किया था, अब यहाँ पर सी से स्टार्ट करते हैं, arc C D A. Okay, so ये हो गया हमारा third arc. Then fourth arc देखते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट आर्क है arc A C D. Okay, so friends हमने यहाँ पर फोर आर्क्स फाइंड आउट कर लिए हैं। आप चाहो तो और भी आर्क्स यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हो। मुझे उम्मीद है आपको ये सभी कंसेप्ट अच्छे से समझ में आए होंगे। Thank you so much for watching my video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। नेक्स्ट लेक्चर में हम Circles इस चैप्टर का last problem set, that is problem set number thirty one solve करेंगे एंड उसी के साथ हमारा Circles ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, दैट इज हमारा सेमेस्टर वन भी पूरा खत्म हो जाएगा। ओके, तो friends thank you so much for watching my video. Bye bye.